जो भाई साथ चस्मा लगाएं खड़े हो आजाओ तो इनको भीजना यह चस्मा बाले भाई साथ यह चस्मा पेने और उस तरफ हां हां तुम आई आओ बॉस बने खड़े आओ तुम आई ठट्री यह तुम नहीं तुम रोग जाओ इतने ओबर कॉन्फिरेंस बाहर चस्मा लगाएं बोलो सिता राम दोना हाथ उढ़ाकर बोलो सिता राम साधू जी साधू जी जैस्री राम आँगे बढ़ो हाँ बोलो सिता राम आपको नहीं बुलाया आप बैठों आपका बार बार फटार फटार हो रहे हैं देविंद्र अंगली आग्या देविंद्र नाम के बालक की अरजी स्विकार हुई है और यह देविंद्र नाम का बालक पीछे बैठा है सफेद रंग की सर्ट ऊपर से जो है कोटी काले रंग की धारीदार पहने हुए है और पीछे की तरफ में बैठा है इसकी अरजी स्विकार हो चुकी है आजी तुम देविंद्र नहीं हो आजाओ तुम चस्मा लगा लो तो हम बद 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 पहां पर ले हम आए ना पर भगवान के पर हम तो नालायक आदमी हमें क्या परनाम करना और नद्दी का चस्मा लिया और नद्दी का कि ऐसे बैठो मारा को करना एंसे बैठो बगल और बगल महां देखो अब बाह हस्ता हुआ नूरान चेहरा कहां से नागपूर नागपूर हमें भरोस हो तो नहीं हमें विश्वास था जब हमने आपको चस्मा लगाए देका हम हम समझ करें दिनागपूर के हैं हम समाझ करें हम तो दूरी से तामार करें हम खुस्भू आ गई थी पहली बार आए दरवार में जी है क्या पढ़ाई कि आपने अपने अध्यू क्लास है चलो हम हम भी यही लेवल तक है है तो आप मानते हो कोई बिना बताय पहले से परिचे पर लिख दे किया मन में बात है या क्या बोलने बाली है तो आपको टीवी की उपर में देखता हूं मावाजी तब सरी आपको विस्वास करता हूं हाँ जै जै श्री राम तो नाकपुर में कहा रहते हैं नरसाला कि साधू जी ओ साधू जी ओ साधू जी कि बोलो क्या प्रिश्णा है बस आपकी कृपा चाहिए बाब और कोई बाद कि फिर होई थोड़ा तबे तुबर रिखित भीर क्या हो जाता है अच्छा पड़ो माइक लिए रहो स्यू जी की भक्ती बड़ेगी कृपा लेने आये हैं जीवन में कोई इस्थाई आप प्रुष्ण नहीं काम मनुरत पूर्ण हो जाएगा साधान रहें एक मुकदमा का योग बन रहा है उससे साधान हो जाएं कमपन नहीं होगा सभी मनुरत पूर्ण रहोंगे आसीर बात ह एकदम सही बात है एकदम सही है एकदम सही है जो मुकतमा तुम समाझ गाए हुई हमने कौन सो तुम्हें बताओ जी सब्सक्राइब लोग या चरत्र में नहीं फसने हैं इसलिए हमने तुमको बुलाया है क्योंकि अब मेटर बेगड़गा हो थे घरवाला ना पतो लग सब्सक्राइब जाओ कम पन्ना हुई है लोग या चरत्र धुवां जी दोनों भर तुम बंद कर दो सो तुम राजा बंजे इलू-इलू निकरना है जाव आसिरवाद है कि बोलो भागेश्वर्धाम की जैजे श्री राम कि इसमें एक मंत्र बिया तुमारी कोटी कहा हैуса कोटी कहा हां हां चोड़े आया है Hola तुम्हें संकरजी को एकवा की माला पहनाएए सफेध आंक्ड़ा होता ना क्या कहते आंक्ड़姓 कहते ना सफेध आर्क आकवभा उसकी माला पहना दो और बीच में भागे श्रूँ धाम की पेशिशुरू कर दो एक हमने इसमें मंत्र दिया है तीन माला करना है जाओ उस बिबाद से तुम जो है भगवान ने चाहा अगर तुमने बुद्धी का प्रयोग किया तो उस बिबाद में नहीं पड़ोगे ना मुकदमा का योग होगा जाओ आसीरबाद है आओ जैस्रीराम